हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। Indian Council of Social Science Research की तरफ से परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की vacancy जारी की गई है, जहां अलग-अलग पोस्ट की vacancy आई है। इस वीडियो में हम बात करेंगे केवल सोशल साइंस के किसी भी विषय से मास्टर डिग्री अगर आपने की है तो आप यहाँ पर बिल्कुल APPLY कर सकते हैं और कुछ भी जो है यहाँ पर एक्स्ट्रा नहीं मांगा गया है। अगर आपके पास सोशल साइंस के किसी भी विषय से एमए है तो आप यहाँ पर बिल्कुल APPLY करें। सैलरी जो है यहाँ पर 56,100 से लेकर 1,77,000 के अप्रोक्स आपकी सैलरी होगी। तो सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर आना है, Indian Council of Social Science Research, Ministry of Education. यहाँ से जो है vacancy जारी की गई है। ऑल इंडिया कैंडिडेट यहाँ पर जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। एडवर्टीजमेंट में जो है आप लोगों को व्यू ऑल पर क्लिक करना है, क्योंकि बहुत सारे नोटिफिकेशन आ चुके हैं और व्यू ऑल पर आप लोगों को सभी जो है नोटिफिकेशन दिखाई देंगे। सबसे ऊपर आई है बिल्कुल 3 जनवरी 2024 का ये विज्ञापन है। Application are invited for filling up the position through direct recruitment. इसे जो है ओपन कर लेते हैं, जिससे कि सारी जानकारी जो है हमें मिल सके, कैसे APPLY करना है ये सारी चीजें आप लोगों को यहीं पर पता चलेंगी। तो यहाँ पर कौन सी पोस्ट है जिस पर vacancy है, तो असिस्टेंट डायरेक्टर रिसर्च की है, उसके बाद रिसर्च असिस्टेंट की है, थर्ड लोअर डिवीजन क्लर्क की भी vacancy है। तो जहां मैंने आपको बताया कि आपने मास्टर डिग्री अगर सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट से किया है तो आप यहाँ APPLY कर सकते हैं रिसर्च असिस्टेंट के लिए। इसके अलावा कुछ भी यहाँ पर नहीं मांगा गया है, केवल और केवल मास्टर डिग्री सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट से, सोशियोलॉजी है, साइकोलॉजी है, हिस्ट्री, geography, पॉलिटी है, फिलोसफी है, जो भी सब्जेक्ट आपका रहा हो, ठीक है। बाकी यहाँ किसी भी प्रकार का ना कोई अनुभव मांगा है, ना कोई, अ, बीएड, कुछ भी नहीं मांगा है, केवल मास्टर डिग्री। और यहाँ पर 14 जो है vacancy है अनरिजर्व की, 7 है एससी की, 2 है ओबीसी की, 3 है एसटी की, 1 है और ईडब्ल्यूएस की 1 है। लेवल 6 के अकॉर्डिंग यहाँ सैलरी जो है आप लोगों को काफी अच्छी दी जाएगी, 35,400 बेसिक पे और उसके बाद जो है 1,12,400 तक जो है यहाँ पर सैलरी रहने वाली है। तो ये रही vacancy जहाँ कोई भी अनुभव नहीं चाहिए, केवल मास्टर डिग्री 50% अंकों के साथ या इससे अधिक सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट से। एक और vacancy है असिस्टेंट डायरेक्टर रिसर्च की और इसमें भी जो है मास्टर डिग्री आपका सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट से जो है हो, किसी भी यूनिवर्सिटी या इक्विवेलेंट, अ, इंस्टीट्यूशन से, ठीक है। लेकिन यहाँ पर साथ में 3 साल का अगर आपके पास पढ़ाने का टीचिंग में अनुभव है या फिर सोशल साइंस के किसी भी फील्ड में आपने रिसर्च किया है तो आप यहाँ पर बिल्कुल APPLY कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है फ्रेशर एक्सपीरियंस दोनों ही एलिजिबल रहेंगे। अगर जो भी फ्रेशर कैंडिडेट है जिनके पास कोई अनुभव नहीं है केवल मास्टर डिग्री है तो यहाँ पर रिसर्च असिस्टेंट के लिए APPLY करें। और जिनके पास तीन साल का अनुभव है टीचिंग में या किसी रिसर्च में, सोशल साइंस के किसी भी जो है क्षेत्र में आपने रिसर्च किया है, तो आप यहाँ पर असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए APPLY कर सकते हैं। लेवल टेन के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर सैलरी काफ़ी अच्छी दी जाएगी, बेसिक पे ही रहेगी छप्पन हज़ार सौ और इसके बाद जो है एक लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ जो है यहाँ पर सैलरी आपकी हो जाती है। ठीक है, अब कैसे APPLY करना है तो वो भी हम देखेंगे। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए अगर आप APPLY करना चाहते हैं तो हायर सेकेंडरी या इसके इक्विवेलेंट आपके पास हो और टाइपिंग मांगी गई है। यहाँ पर इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट। सैलरी यहाँ पर 19,900 से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ लेवल टू के अकॉर्डिंग दी जाएगी। ठीक है, और नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर कितनी है, तेरह है। तो अब जो है APPLY कैसे करना है, तो APPLY करने के लिए यहाँ पर जो नंबर ऑफ पोस्ट है, इन नेम ऑफ द पोस्ट है, इसी पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। तो रिसर्च असिस्टेंट इसे ही ओपन कर लेते हैं, सेकंड नंबर की जो vacancy है। तो यहाँ पर आप देखें दोबारा से जो है डिटेल दी गई है। एज लिमिट अगर आप देखेंगे तो यहाँ 18 से लेकर 28 साल जो है यहाँ पर एज लिमिट रखी गई है। ठीक है, रिसर्च असिस्टेंट के लिए। और जो दूसरी vacancy थी असिस्टेंट डायरेक्टर रिसर्च के लिए, इसे ओपन करके देखेंगे तो इसमें एज क्या कही गई है, तो यहाँ पर जो एज लिमिट है मैक्सिमम 40 ईयर। ठीक है, और सैलरी भी काफी अच्छी है, बस तीन साल का जो है टीचिंग में अनुभव आपका होना जरूरी है। ठीक है, तो ये जानकारी है। और APPLY कैसे करेंगे तो यहीं पर जो है आप लोगों को नीचे दिखेगा for filling online application for the post of assistant director, इस पर जो है क्लिक here, इस पर आप लोगों को जो है क्लिक करना होगा। दूसरा जो है यहाँ पर जनरल इंस्ट्रक्शन एंड डिटेल ये भी दिया गया है, इसे ओपन करके देखेंगे, शायद इसमें जो है और भी कोई इंफॉर्मेशन हमें मिल सके। तो कुछ जो मोटी बातें हैं वही हम देखेंगे, क्योंकि डिटेल में जो है एक ही वीडियो में कवर करना संभव नहीं हो पाता है। इसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी, जो भी APPLY करना चाहता है तो अच्छे तरीके से जो है नोटिफिकेशन पढ़ेंगे फिर APPLY करें। तो यहाँ पर जो है फीस दी हुई है, जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस की जो फीस है तो यहाँ पर वन थाउजेंड आपकी रहेगी। लेवल टेन अगर आप APPLY करना चाहते हैं, फॉर लेवल सिक्स के लिए आठ सौ रुपये है और लेवल टू के लिए पाँच सौ रुपये है। ठीक है, तो तीन अलग-अलग पोस्ट हैं तो उनके लिए अलग-अलग फीस दी गई है। जैसे कि असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए अगर आप APPLY करेंगे तो लेवल टेन के अकॉर्डिंग सैलरी मिलेगी, तो यहाँ पर जो है एप्लीकेशन फीस रहेगी वन थाउजेंड। ठीक है, और यहाँ पर जो है एक जरूरी बात की जो एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू बी डी या वुमेन कैंडिडेट हैं उनके लिए कोई भी फीस नहीं है किसी भी पोस्ट के लिए अगर वो APPLY करती हैं, निल। ठीक है, जीरो, यहाँ पर कोई भी जो है एप्लीकेशन फीस नहीं है। तो मेरे ख्याल से जो S C, S T, P W B D, women candidate हैं और उन्होंने सोशल साइंस के किसी भी सब्जेक्ट से एमए किया है तो यहाँ पर APPLY कर दें। APPLY करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। जब फीस नहीं लगती है और परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है तो ऐसे में जो है APPLY ज़रूर करना चाहिए। अब लास्ट में हम बात कर लेते हैं कि यहाँ सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। तो यहाँ पर जो है रिटन एग्जाम होगा और इसकी date जो है अभी डिसाइड नहीं है। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होने की जो date है वो आज से ही है, 4 जनवरी 2024 से स्टार्ट है। आप लोग आवेदन करें और 5 फरवरी 2024 last date रहेगी। रिटन टेस्ट के लिए जो है आप लोगों को मेन वेबसाइट पर आना है और यहाँ पर जो है आप लोग देखते रहें क्योंकि syllabus जो है वह भी जारी कर दिया गया है 3 जनवरी 2024 को। syllabus भी देखें और रिटन टेस्ट कब होगा ये सारी जानकारी आप लोगों को वेबसाइट पर ही मिलेगी। तो इसका लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी ताकि जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं, और मेरे ख्याल से सभी इंटरेस्टेड रहेंगे जिन्होंने एमए सोशल साइंस से किया है, ऐसी अच्छी जो है अपॉर्चुनिटी आप लोगों को बिल्कुल मिस नहीं करनी चाहिए क्योंकि permanent job है ये और सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.